नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। देखिए, Bihar में फर्जीवाड़े के आधार पर शिक्षक बनकर सरकार की आंखों में धूल झोंकने वाले लोगों के लिए ये बुरी खबर है, क्योंकि अब सरकार इनके खिलाफ एक्शन लेने जा रही है। शिक्षा विभाग ने कड़े निर्देश दे दिए हैं, सख्त हिदायत दे दी है। पूरी खबर हम आपको विस्तार से बता रहे हैं। शिक्षक नियोजन में फर्जीवाड़ा के आधार पर नौकरी की मलाई खा रहे लोगों के लिए बुरी खबर है। हाईकोर्ट के कड़े रुख के बाद शिक्षा विभाग ने सख्ती दिखाते हुए निगरानी जांच के लिए शिक्षक नियोजन फोल्डर में और मेधा सूची उपलब्ध कराने में आनाकानी करने वाले नियोजन इकाई पर जल्द ही प्राथमिकी की गाज गिरने वाली है। निदेशक प्राथमिक शिक्षा के निर्देशानुसार सभी बीईओ से पंचायत राज संस्थान और नगर निकाय संस्थान के द्वारा 2006 से 2015 के बीच नियोजित शिक्षकों के सभी प्रमाण पत्रों की जांच के लिए फोल्डर तलब किया गया था, लेकिन बार बार आदेश के बाद भी नियोजन इकाई द्वारा नियोजित शिक्षकों का फोल्डर जमा नहीं किया गया। इस आदेश की अवहेलना के बाद निदेशक ने शिक्षकों के फोल्डर की जांच के लिए एक वैकल्पिक व्यवस्था की है। इसके लिए वेब पोर्टल का निर्माण किया गया। वैसे शिक्षक जिन्होंने अब तक अपने प्रमाण पत्र को निगरानी विभाग के पास जमा नहीं किया है, वे अब शिक्षा विभाग के जारी पोर्टल पर अपने फोल्डर को अपलोड कर देंगे। निगरानी अन्वेषण ब्यूरो के द्वारा कहा गया है कि फोल्डर उपलब्ध नहीं कराने वाले शिक्षकों की सूची को जिला प्रशासन की वेबसाइट एनआईसी पर अपलोड कर दें। इसके लिए अंतिम तिथि 17 मई मुकर्रर की गई थी। अररिया जिला शिक्षा विभाग ने ऐसे शिक्षकों को चिन्हित कर लिया है जिन्होंने अब तक जांच के लिए फोल्डर नहीं जमा किया है और जिनके फोल्डर उपलब्ध हैं लेकिन सारा प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं कराया गया है। अब समीक्षा के बाद चिन्हित शिक्षकों के नाम जिला प्रशासन की वेबसाइट एनआईसी पर अपलोड कर प्रदर्शित किया जाएगा ताकि आम लोगों को भी ऐसे शिक्षकों की जानकारी हो सके और नाम के साथ इनका जो है वो फोल्डर जो है बनाया जाएगा और नाम इनका उजागर किया जाएगा। इसके साथ ही इनकी नौकरी पर तलवार भी लटक रही है। इस खबर में आप ये जान चुके होंगे कि सरकार अब इनकी नौकरी पर ए, सवाल खड़े करने लगी है, क्योंकि बहुत दिनों पहले से ही ये कहा गया है कि जितने भी नियोजित शिक्षक हैं वो वेबसाइट पर, यानी कि जो वेबसाइट बताया गया है उस पर अपने फोल्डर को, यानी कि जितने भी दस्तावेज होते हैं, उनके सर्टिफिकेट्स वगैरह होते हैं, उसकी उपलब्धता कराएं, उस फोल्डर में उसको जमा कराएं, फोल्डर में उसको सेव कराएं। लेकिन अभी तक वो नहीं मिल पाने के कारण उन शिक्षकों के नाम को उजागर करने की बात की जा रही है और शिक्षा विभाग के द्वारा यह कहा जा रहा है कि ऐसे शिक्षकों को चिन्हित कर उन पर कार्रवाई की जाएगी। और इतना ही नहीं, नियोजन इकाई से बार बार आग्रह करने के बाद भी जब उनका फोल्डर नहीं भेजा गया तो उसके बाद अब प्राथमिकी की कार्रवाई भी की जाने वाली है। और ये बड़ी खबर इसलिए हो जाती है क्योंकि Bihar में ऐसे तमाम शिक्षक हैं जो फर्जीवाड़े के आधार पर नियोजित शिक्षक बन गए हैं और उन्हीं के खिलाफ ये कार्रवाई अब Bihar में होने जा रही है। देखने वाली बात यह होती है कि सरकार अब एक्शन का जो मन बना चुकी है वो आखिर कार्रवाई कब करती है और कितने दिनों के बाद इन सभी लोगों के नाम को वेबसाइट पर अपलोड किया जाता है, इनका नाम उजागर किया जाता है। आप बने रहें Live Cities के साथ, तमाम खबरें आपको देंगे, लेकिन उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, इसके अलावा Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।